हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे amla supari mukhwas. मैंने इसे amla supari mukhwas इसलिए कहा क्योंकि इस amla mukhwas का टेस्ट बिल्कुल amla supari जैसा होगा। जिन्हें amla supari खाना पसंद है लेकिन वो दांत खट्टे आ जाने की वजह से amla supari नहीं खा पाते, दांतों में सेंसिटिविटी रहती है, वो इस amla supari mukhwas को इजीली खा पाएंगे क्योंकि ये मुंह में डालते ही घुल जाती है। और आंवले के फायदे क्या ही गिनाना, जितना भी बताऊंगी कम ही लगेगा। तो चलिए amla supari mukhwas बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने आधा किलो आंवले लिए हैं। इन्हें साफ पानी से धोकर साफ सूती कपड़े से पोंछ लिया है। आंवले लेते समय बस आप इस बात का ध्यान रखें कि आंवले जो हो थोड़े बड़े साइज के हो तो ज़्यादा अच्छे होंगे और उसमें किसी तरह के दाग धब्बे ना हो। थोड़े बहुत दाग धब्बे रहेंगे वो तो चलते ही है। आंवले में थोड़े बहुत दाग तो होते ही हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे इस तरह से इस आंवले में दाग दिख रहे हैं लेकिन ये आंवला खराब नहीं है। तो ये देखिए आंवले में ये जो दाग दिख रहे हैं ना ये बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, लेकिन चाकू से जब हम इसे हटाएंगे ना तो ये देखिए अंदर से आंवला बिल्कुल क्लीन है। तो ये जो आंवला है ना वो खराब नहीं है। कोई कोई आंवले में जो दाग होते हैं वो ऊपर से लेकर सीड के अंदर तक जाता है तो वो आंवला खराब होता है। तो इस तरह के आंवले यदि आप लेते हैं तो इसमें कोई खराबी नहीं है, बस ऊपर से हल्के से दाग हटा दें और इसको हम यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक मोटा वाला ग्रेटर ले लेंगे और उसमें उससे हम आंवलों को छील लेंगे। तो जो ग्रेटर है हमें मोटा वाला यूज करना है, बारीक छेद वाला यूज ना करें, उससे आंवले का जो जूस है वो बहुत ज्यादा निकल जाता है। तो इस तरह से एक बड़े ग्रेटर से हम आंवले को छील लेंगे ताकि जिससे बड़े आंवले के बड़े बड़े लच्छे निकले। बस छीलते समय हाथों का ध्यान रखें, आंवले को बहुत ज्यादा ना छीलें, नहीं तो हाथों में चोट लग सकती है। इसी तरह हम बाकी सारे आंवले भी कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे आंवलों को छील लिया है। तो ये देखिए कितने बढ़िया लच्छे तैयार हो गए हैं इसके। और ये देखिए आंवले को कद्दूकस करने के बाद सीड में हमारे थोड़ा आंवला रह गया है। यदि ज्यादा छीलेंगे तो हाथों में चोट लगने का डर रहता है, इसलिए मैंने इसे इतना ही छिला है। और इसमें जो आंवला लगा हुआ है वो वेस्ट नहीं जाएगा। इसकी भी हम एक बढ़िया सी रेसिपी बनाएंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल में कद्दूकस किया हुआ आंवला डाल देंगे और अब इसमें एक चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। कुछ लोग इसमें सिर्फ काला नमक डालते हैं, यदि आप सिर्फ काला नमक डालेंगे तो इसमें नमक का स्वाद नहीं आएगा। एक चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच भुना हुआ अजवाइन है ये, जिसे मैंने दरदरा सा कूट लिया है। तो आधा चम्मच भुना हुआ अजवाइन का पाउडर डाल देंगे और ये आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर है, इसे भी डाल देंगे। और ये एक चम्मच के करीब मैंने चाट मसाला लिया है। इससे जो हमारी amla mukhwas है वो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी बनेगी। और अब हम इसमें पूरे एक नींबू का जूस डाल देंगे। नींबू का जूस डालने से आंवले का जो कसेलापन है ना वो थोड़ा कम हो जाएगा और जो हमारी amla supari है वो काली नहीं पड़ेगी। और नींबू का जूस डालने से amla supari mukhwas का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस तरह से मैंने पूरे एक नींबू का जूस इसमें डाल दिया है और अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस समय आप थोड़ा टेस्ट करके देख सकते हैं, यदि नमक थोड़ा कम है तो आप उसमें नमक और ऐड कर सकते हैं। पर यदि आप नमक इसमें ऐड कर रहे हैं तो यदि आधा चम्मच नमक कम लग रहा है, यदि आप आधा चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं तो उसमें आधा सैधा नमक डालें और आधा काला नमक, तभी एक बढ़िया टेस्ट आएगा इसमें। amla supari मुखवास काफ़ी टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी होती है। इसे आप खाना खाने के बाद खाते हैं तो खाना पाचन बहुत ही अच्छे से होता है। तो ये देखिए, इसे हाथों से थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और यदि आपके आंवले अच्छे पके हैं तो उसकी मुखवास बनाएँगे तो उसका टेस्ट तो बढ़िया आएगा ही, लेकिन यदि आपके आंवले कच्चे हैं तो भी यदि आप इसमें एक नींबू डाल देते हैं तो भी आपकी मुखवास का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि इसमें नींबू डालने से जो आंवले का कसेलापन है वो थोड़ा कम हो जाएगा। तो अब ये बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसे एक बड़ी सी थाली लेंगे और उसमें इस तरह से इसे फैला लेंगे। यदि आपके पास एक प्लास्टिक की शीट हो तो आप उसमें भी इसे सूखने के लिए डाल सकते हैं। तो इसे दो से तीन दिन की कड़ी धूप में सूखने डालेंगे। यदि आपके यहाँ धूप नहीं आती हो तो आप इसे फैन की हवा में भी सुखा सकते हैं, लेकिन फैन की हवा में सुखाएँगे तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, धूप में सुखाएँगे तो ये जल्दी हो जाएगा। यदि आप इसे धूप में सुखा रहे हैं तो इसे एक पतले कपड़े से ढाक लें ताकि इसमें किसी तरह की धूल ना जाए। तो ये देखिए, दो से तीन दिन की कड़ी धूप में रखने के बाद amla supari मुखवास जो है वो सूख गई है। तो ये देखिए, हाथों से इस तरह चूरा करने के बाद ये चूरा हो रही है। तो इसे जैसे ही आप खाएँगे तो ये मुंह में जाते ही घुल जाएगी, इसे चबाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बहुत ही टेस्टी है और डाइजेशन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। साथ ही ये मुंह में जाते ही घुल जाती है, जिससे दांत भी खट्टे नहीं आते। तो आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video. Hello friends, आज हम बनाएंगे आंवला की मीठी मुखवास या आंवला माउथ फ्रेशनर। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। ये आंवला की मीठी मुखवास है तो इसका टेस्ट मीठा होता है और ये बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने आधा किलो आंवले लिए हैं। तो आंवले थोड़े बड़े साइज के लिए और थोड़े पके हुए ले, ले तो वो कसेले नहीं होते हैं। और आंवले में ध्यान रखें कि दाग धब्बे ना हो, थोड़े बहुत दाग चलेंगे तो ये जो दाग दिख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप इसे चाकू से हटाएंगे तो आंवला बिल्कुल साफ सुथरा लगेगा। तो जैसे ही आप चाकू से आंवले को के दाग को हटाएंगे, आंवला अंदर से क्लीन है। ये जो आंवला है ये खराब नहीं है। आंवला वही खराब होता है जो बाहर से दाग होते हैं वो बिल्कुल अंदर तक सीट तक जाते हैं ना, वही आंवला खराब होता है। तो इस तरीके के यदि आप आंवले लेते हैं तो इसमें कोई खराबी नहीं है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हम मोटे छेद वाला ग्रेटर ले लेंगे और उससे हम आंवले को ग्रेट कर लेंगे। यदि आप बारीक छेद वाला ग्रेटर यूज़ करेंगे तो उससे ना आंवले का जो जूस बहुत निकल जाएगा और वैसे भी हम इसे सुखाएंगे तो आंवले के जो लच्छे हैं वो सूखने के बाद और ज़्यादा पतले हो जाएंगे। तो इस तरह से आंवले को हम ग्रेट कर लेंगे ताकि आंवले के जो है बड़े-बड़े लच्छे निकलें। तो हमें ग्रेट करना है तो इसे इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से ग्रेट करना है तो आप थोड़े बड़े-बड़े आंवले का यूज़ करेंगे तो ग्रेट करना थोड़ा आसान हो जाएगा। तो आंवला छिलते समय हाथों का थोड़ा ध्यान रखें, हाथों में लग सकती है और आंवले का जो है बहुत ज़्यादा ना छीले, क्योंकि आंवले का जो सीड में जो बच जाएगा हम उससे भी एक बढ़िया सी रेसिपी बनाने वाले हैं, तो वो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये देखिए हमने आंवले को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो ये देखिए कितने बढ़िया इसके लच्छे लच्छे तैयार हो गए हैं और इसमें से ज़्यादा जूस भी नहीं निकला है। तो ये देखिए जो हमने आंवले को कद्दूकस किया था उस आंवले की सीड्स में काफी आंवला लगा है। इसे फेंकने की गलती ना करें, इससे भी हम एक बढ़िया रेसिपी बनाएँगे। आप आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे मैंने इसकी रेसिपी बनाना बताया है। चाहे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें ताकि आगे आने वाले इस रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आंवले को कद्दूकस करने के बाद दो से तीन घंटे फैन की हवा में सुखा ले ताकि आंवले को कद्दूकस करने के बाद जो जूस निकलता है वो थोड़ा सूख जाए। अब हम इसे एक मिक्सिंग बाउल में ले लेंगे। क्योंकि हम मीठी के मुखवास बना रहे हैं तो हम इसमें चीनी डालेंगे, तो चीनी डालने से पानी और ज़्यादा छूटेगा, इसलिए हमें आंवले को जो है थोड़ा पहले ही सुखा लेंगे। आंवले की हम मीठी मुखवास बना रहे हैं, लेकिन आंवला जो खट्टा होता है उसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए हमें इसमें थोड़ा नमक ऐड करना पड़ेगा, इसलिए इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और आधा चम्मच के करीब काला नमक डाल देंगे। इससे मीठी मुखवास में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। और इसमें आंवले का जो कसीलापन होता है उसे कम करने के लिए पूरे एक नींबू का जूस डाल देंगे। इससे आंवले की जो मुखवास है वो काली भी नहीं पड़ेगी और आंवले का जो कसीलापन है वो भी नहीं होगा। तो इस तरह से हम इसमें पूरे एक नींबू का जूस डाल देंगे। और अब हम इसमें चार चम्मच पीसी हुई चीनी डाल देंगे। तो पिसी हुई चीनी हम एक साथ ऐड बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि हम यदि एक साथ ऐड करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा पानी छूट जाएगा। तो अभी मैं फ़िलहाल इसमें चार चम्मच यानी वन फोर्थ कप ही ऐड कर रही हूँ, बाकी हम बाद में करेंगे। और आधा चम्मच के करीब इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर जो है उसे मैंने चीनी के साथ पीस के बनाया है, इसलिए ये थोड़ा वाइट कलर का आ गया है। और वन फोर्थ चम्मच के करीब मैंने सौंठ पाउडर लिया है, इसे सूखी हुई अदरक का पाउडर भी कहते हैं। इससे भी मुखवास को बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस बची जो पिसी हुई चीनी है उसे हम एक साथ ऐड नहीं करने वाले हैं, तो उसे हम एक दिन पूरा सुखा लेंगे, उसके बाद उसे ऐड करेंगे। क्योंकि यदि हम एक साथ पूरी चीनी डाल देंगे तो इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी सूख जा, छूट जाएगा और फिर उसे सुखाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। जैसे जैसे ये सूखती जाएगी वैसे वैसे इसमें थोड़ी थोड़ी चीनी ऐड करते जाएँगे। तो लास्ट में इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह ऊपर नीचे करते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें आंवलों में जो है वो चीनी और बाकी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसे एक प्लेट में इस तरह अच्छे से फैला लेंगे। यदि आप इसे फैन की हवा में सुखा रहे हैं तो चार से पाँच दिन लगेंगे और यदि आप कड़ी धूप में इसे धूप में सुखाएँगे और धूप यदि अच्छी कड़ी है तो दो दिन में ये सूख जाएगा। बस यदि आप इसे बाहर धूप में सुखा रहे हैं तो उसे एक पतले मलमल के कपड़े से ढक लें ताकि इसमें धूल मिट्टी ना जाए। तो मैं इसे धूप में सुखाने के लिए रख रही हूँ। तो ये देखिए, एक दिन की धूप दिखाने के बाद ये हल्के हल्के सूख गए हैं। अभी फिर भी ये थोड़े नरम हैं, ये पूरी तरह नहीं सूखे हैं। तो ये थोड़ा, इसमें थोड़ा मॉइस्चर बाकी है। तो अभी भी इस समय हम बाकी बची हुई चीनी मिक्स कर लेंगे इसमें, ताकि चीनी इसमें अच्छे से चिपक जाए। और इस समय इसमें चीनी डालने के बाद इसमें पानी भी नहीं छूटेगा। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चीनी डालने के बाद अब हम इसे फिर से धूप में रख देंगे और इसे फिर से सूखने देंगे। अब हमें इसे कड़क धूप में सुखा लेना है। और ये देखिए, दो से तीन दिन की कड़ी धूप में सुखाने के बाद हमारी मीठी आंवला की मीठी मुखवास बनकर तैयार है। ये देखिए कितनी क्रंची हो गई है और इसमें जो हमने चीनी डाली थी वो पूरी अच्छे से चिपक गई है। तो ये देखिए, आंवला की मीठी मुखवास बनकर तैयार है। इसका स्वाद थोड़ा थोड़ा आंवला कैंडी की तरह होता है, इसलिए ये मुखवास बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video.